आज का हमारा टॉपिक है मूल्यांकन एक। मूल्यांकन के उद्देश्य। शिक्षा का मुख्य उद्देश्य बच्चों के व्यक्तित्व का सर्वांगीण विकास करना है। इसके द्वारा उनके मानसिक, शारीरिक, संवेदनात्मक और सामाजिक विकास की ओर ध्यान देते हैं। इन उद्देश्यों को प्राप्त करने के लिए शिक्षा में हुए परिवर्तनों की जानकारी होना बहुत ज़रूरी है। बच्चों में गुणों, योग्यताओं एवं कुशलताओं के आधार पर असमानताएं होती हैं। शिक्षकों तथा अभिभावकों को भी बच्चों को समझने में परीक्षण सहायता करते हैं। ऐसा तभी संभव हो सकता है जब हमें मूल्यांकन उद्देश्यों की प्राप्ति हो। सामान्य रूप से मूल्यांकन के निम्नलिखित मुख्य उद्देश्य हैं। नंबर वन, मूल्यांकन शिक्षकों एवं अभिभावकों को बच्चों में होने वाले परिवर्तनों की जानकारी देता है। नंबर दो, मूल्यांकन शिक्षकों तथा छात्रों को शैक्षणिक क्रियाओं को कार्यान्वित करने के लिए योजना बनाने में मदद करते हैं। नंबर तीन, मूल्यांकन के माध्यम से शिक्षक को छात्रों के अध्ययन और विकास का पता लगता है। नंबर चार, मूल्यांकन के द्वारा शिक्षकों एवं अभिभावकों को बच्चों की आवश्यकताओं तथा कुशलताओं को समझने में सहायता मिलती है। नंबर पाँच, मूल्यांकन शिक्षकों को और छात्रों को स्वयं ही विकास करने में भी सहायता मिलती है। नंबर छः, मूल्यांकन शिक्षकों और छात्रों को ऐसे उद्देश्यों की प्राप्ति देता है जिसे जिन्हें प्राप्त करना कठिन होता है। नंबर सात, मूल्यांकन शिक्षक की सहायता एवं कुशलता की जांच करता है। नंबर आठ, मूल्यांकन के द्वारा यह भी जानकारी मिलती है कि निर्धारित उद्देश्य कहाँ तक प्राप्त हुआ है।
मूल्यांकन के कार्यक्षेत्र। ऐसी शिक्षा जिस पर बच्चे के सर्वांगीण विकास का दायित्व है, वे मूल्यांकन का कार्यक्षेत्र भी विस्तृत होना चाहिए। माध्यमिक शिक्षा आयोग के अनुसार आजकल स्कूलों में बच्चों के मानसिक विकास के साथ साथ उनके शारीरिक, सामाजिक एवं भावात्मक विकास के तरफ विशेष ध्यान दिया जाता है, जिससे शिक्षा के द्वारा बच्चों के सर्वांगीण व्यक्तित्व का विकास होता है। शिक्षा के इन उद्देश्यों को ध्यान में रखते हुए मूल्यांकन के विस्तृत क्षेत्रों के अंतर्गत निम्नलिखित बातों को सम्मिलित किया जा सकता है। नंबर एक, विद्यालय की विभिन्न कक्षाओं के विषयों के पाठ्यक्रम की विषय वस्तु को मूल्यांकन करना। नंबर दो, छात्रों की योग्यताओं एवं कुशलताओं का विभिन्न परीक्षाओं द्वारा मूल्यांकन करना। नंबर तीन, विभिन्न स्तरों पर बच्चे के शारीरिक विकास का मूल्यांकन करना। नंबर चार, बच्चों के सामाजिक विकास का मूल्यांकन करना। नंबर पाँच, बच्चों के नैतिक विकास एवं मूल्यों का मूल्यांकन करना। नंबर छः, बच्चों के मानसिक, भावात्मक एवं संवेगात्मक विकास का मूल्यांकन करना। मूल्यांकन की विशेषताएँ। नंबर एक, निरंतरता। निर, मूल्यांकन एक निरंतर चलने वाली प्रोसेस है जो सारा साल चलती रहती है। इसे साप्ताहिक, मासिक तथा त्रैमासिक परीक्षाओं में बांटा जाता है। इन्हीं परीक्षाओं में विद्यार्थियों के कार्य का उसकी तरक्की निर्भर होती है।
नंबर दो, व्यापकता। सही मूल्यांकन व्यापक होती है। इसमें व्यक्तित्व विकास के सभी पक्ष, शारीरिक, मानसिक, भौतिक, सामाजिक आदि शामिल होते हैं। सही अर्थों में कहा जाए तो मूल्यांकन का उद्देश्य व्यक्तित्व के सभी पक्षों का संतुलित विकास करना होता है। नंबर तीन, केवल कक्षा तक सीमित नहीं। मूल्यांकन केवल कक्षा तक सीमित न रहकर बाहर भी होता है। समाज सेवा, सहयोग और जीवन के ऐसे ही कई अन्य पक्षों का मूल्यांकन कक्षा के बाहर की क्रियाओं में होता है। नंबर चार, शिक्षा संबंधी सभी साधनों के साथ संबंधित। मूल्यांकन केवल अध्यापकों द्वारा ही नहीं किया जाता, बल्कि यह विद्यार्थियों, माता-पिता तथा शिक्षा में संबंधित अन्य व्यक्तियों द्वारा भी किया जाता है। विद्यार्थी आत्म मूल्यांकन द्वारा भी स्वयं का मूल्यांकन कर सकते हैं। सामाजिक पक्ष का मूल्यांकन माता-पिता, समाज के अन्य व्यक्तियों तथा समाज की उन संस्थाओं द्वारा किया जाता है जिनके विद्यार्थी सदस्य होते हैं। शारीरिक विकास का मूल्यांकन स्वास्थ्य विभाग द्वारा समय समय पर किया जाता है। नंबर पाँच, शिक्षा प्रक्रिया में सुधार। समूची शिक्षा प्रणाली में सुधार लाने के लिए मूल्यांकन किया जाता है। यह लक्ष्यों तथा सीखने के अनुभवों का निर्णय करता है तथा अध्यापकों व विद्यार्थियों के लिए मार्गदर्शन का काम करती है।
मूल्यांकन के कार्य या उपयोगिताएँ। नंबर वन, विद्यार्थियों की उपलब्धि का परीक्षण करना।
विद्यार्थियों के उपलब्धि परीक्षण मूल्यांकन द्वारा ही प्राप्त किया जाता है। इसके बिना हमें किसी बात की जानकारी नहीं मिलती कि विद्यार्थी ने किस किस विषय में कुशलता प्राप्त की है। नंबर दो, विद्यार्थियों के व्यक्तित्व विकास में सहायक। मूल्यांकन द्वारा हम विद्यार्थियों के व्यक्तित्व का आंकलन कर सकते हैं। यह विद्यार्थियों की उपलब्धियाँ, बुद्धि, शारीरिक और भावात्मक, सामाजिक और नैतिक विकास में सहायक हैं, क्योंकि मूल्यांकन द्वारा यह पता लगाया जा जा सकता है कि बच्चा किस पक्ष से हीन है, फिर उस पक्ष पर ज़्यादा ध्यान देकर उसकी पूर्ण विकास किया जा सकता है। नंबर तीन, शिक्षण में सफलता प्राप्त करने हेतु मूल्यांकन द्वारा ही हम यह जान सकता है कि शिक्षा के उद्देश्य को हमने किस हद तक प्राप्त किया है। शिक्षण विधियों की सफलता का आंकलन भी इसके द्वारा ही किया जाता है। इस आंकलन के आधार पर ही हम उन विधियों को जारी रख सकते हैं जिनके द्वारा शिक्षा प्रक्रिया के उद्देश्यों की प्राप्ति में सफलता मिलती है और उन विधियों में सुधार लाया जा सकता है जिनके द्वारा उद्देश्य प्राप्ति में असफलता प्राप्त हुई है। नंबर चार, लक्ष्यों को स्पष्ट करना। लक्ष्यों को स्पष्ट करने में भी मूल्यांकन बहुत सहायता करती है। मूल्यांकन के द्वारा ही अध्यापकों को कई विषयों के विभिन्न प्रकरणों का स्पष्ट बोध करवाती है। वे उपयोगी के हिसाब से प्रत्येक प्रकरण के उद्देश्यों को समझने का प्रयत्न करते हैं। नंबर पाँच, विद्यार्थियों के वर्गीकरण में सहायक। कई बच्चे अधिक बुद्धिमान होते हैं, कई सामान्य बुद्धि वाले तो कई निम्न वर्ग के में आते हैं। तो मूल्यांकन द्वारा ही इन विभिन्न वर्गों के बच्चों को अलग अलग वर्गों में वर्गीकृत किया जा सकता है। इस प्रकार से आईक्यू रखने वाले बच्चों को एक वर्ग के में रखा जाता है, जिससे बच्चों को उचित विकास मिल होता है और शिक्षा में अपव्ययता भी नहीं होती। नंबर छः, प्रेरणा के रूप में कार्य करना। परीक्षाओं के आंकलन द्वारा विद्यार्थियों को अपनी लक्ष्य स्पष्ट हो जाते हैं, फिर भी वे मन लगाकर मेहनत करते हैं। इस प्रकार परीक्षा के मूल्यांकन द्वारा उन्हें मेहनत करने की प्रेरणा मिलती है। नंबर सात, दाखिलों में सहायक। आजकल विभिन्न कक्षाओं के दाखिलों के लिए परीक्षाओं द्वारा ही उम्मीदवारों की योग्यताओं का आंकलन किया जाता है। अध्ययन के उच्च कोर्सों में भी परीक्षाओं का सहारा लिया जाता है। नंबर आठ, छात्रवृत्ति प्रदान करना। परीक्षाओं में परिणामों के आधार पर ही किन विद्यार्थियों को छात्रवृत्ति देनी है, इसका पता चलता है। नंबर नौ, निर्देशन देना। व्यक्तिगत योग्यताओं, रुचियों, अभिरुचियों, उपलब्धियों तथा व्यक्तित्व के अन्य तथ्यों के विभिन्नीकरण में मूल्यांकन ही सहायता करता है।
इस मूल्यांकन के आधार पर ही विद्यार्थियों को शिक्षात्मक तथा व्यवसायिक व्यावसायिक निर्देशन प्रदान किया जाता है। नंबर दस, पाठ्यक्रम में परिवर्तन करना। मूल्यांकन द्वारा ही पाठ्यक्रम में उचित परिवर्तन किए जा सकते हैं। नंबर ग्यारह, सीखने की प्रक्रिया को प्रभावित करना। परीक्षाएँ विद्यार्थियों को कोर्स दोहराने, विषय वस्तु को याद रखने तथा प्रश्नों का उत्तर देने के विषय वस्तु को संगठित करने और ज्ञान का व्यावसायिक प्रयोग करने का अवसर देता है। नंबर बारह, प्रगति की रिपोर्ट तैयार करना। परीक्षाओं के मूल्यांकन के आधार पर ही छात्रों की प्रगति रिपोर्ट उनके माता पिता को भेजी जा सकती है। परिणामों के द्वारा ही समाज शिक्षा की सफलताओं और असफलताओं का ठीक अनुमान लगाया जा सकता है। विद्यार्थियों को भी इन परीक्षाओं के माध्यम से अपनी वास्तविक स्थिति का ज्ञान होता जाता है। नंबर तेरह, अनुसंधान के लिए सामग्री प्रदान करना। अनुसंधान कार्य के लिए ये परीक्षाएँ ही पर्याप्त सामग्री देती हैं। इसी इसी के आधार पर शिक्षा तथा परीक्षा पद्धति में कई प्रकार के सुधार किए जा सकते हैं। धन्यवाद। Thank you very much.